सबसे पहले तो thank you chairman Bilawal Bhutto को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, उन्होंने मुझे ये मौका दिया है कि मैं अपने बुनेर को रिप्रेजेंट कर सकूं।
क्या हुआ पाकिस्तान में जिससे देश विदेश में कोहराम मच गया? कौन है डॉक्टर सवीरा जिन्होंने पाकिस्तान की गलियों में एक अलग ही लहर ला दी है? कैसे पहली बार पाकिस्तान की जमीन पर एक हिंदू लड़की ने नेशनल असेंबली में चुनाव के लिए अपना नाम दर्ज कराकर इतिहास रच दिया है? क्या वजह रही है डॉक्टर से सीधा इन्होंने पॉलिटिशियन बनने का फैसला लिया? राम मंदिर पर इनका क्या कहना है? क्या वाकई पाकिस्तान को नरेंद्र मोदी जैसे पीएम चाहिए? अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सभी सवालों के जवाब तो हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहें। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, पाकिस्तान वो मुस्लिम देश है जहां दूसरे मुस्लिम देशों की तरह ही महिलाओं को आदमियों से कमतर समझा जाता है या औरतों को आदमी की हर बात में हाँ में हाँ मिलाना लाजमी होता है। उसके खिलाफ आवाज उठाना, अपनी बात रखना, ये सब गलत समझा जाता है। लेकिन औरतों की इस चार दीवारी में दबी दबी जिंदगी को अब एक नया रंग और चेहरा मिल गया है जिसका नाम saveera parkash है। ये पाकिस्तानी हिंदू लड़की हैं जो हर तरफ सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं, वो भी अपने पॉलिटिक्स करियर के उठाए हुए एक बड़े कदम की वजह से। जी हां, पाकिस्तान की सरजमी पर यह पहली बार हुआ है कि किसी हिंदू लड़की ने आम चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल किया है। इसलिए पाकिस्तान से लेकर हिंदुस्तान तक सिर्फ एक ही नाम की चर्चा का विषय बना हुआ है, saveera parkash. हालांकि पाकिस्तान में अब तक छिहत्तर साल बाद किसी हिंदू लड़की ने नेशनल असेंबली में चुनाव के लिए कदम आगे बढ़ाया है, जबकि हिंदुस्तान में साल उन्नीस सौ सत्तावन में ही दो मुस्लिम महिलाओं ने असेंबली चुनाव न सिर्फ लड़ा बल्कि जीतकर सांसद भी बन गई थी। यानी आप देख सकते हैं कि हिंदुओं का देश कहे जाने वाले भारत में बिना किसी भेदभाव के दो मुसलमान महिलाओं को चुनाव लड़ने का हक कई साल पहले दे दिया गया था, लेकिन पाकिस्तान ने अब किसी हिंदू लड़की को चुनाव लड़ने का मौका दिया है, वो भी अभी इस हिंदू महिला को असेंबली चुनाव में सिर्फ उम्मीदवार ही बनाया गया है, जीत तो अभी दूर की बात है। पच्चीस साल की डॉक्टर saveera parkash पाकिस्तान के खैबर पख्तून प्रांत में बुनेर जिले की एक सीट से चुनाव लड़ रही हैं। इन्हें बिलावल भुट्टो जरदारी की PPP यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार घोषित किया गया है और PPP टिकट पर पीके 25 समान सीट से चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी लगी हुई है। लेकिन ऐसे में सवाल ये उठता है कि saveera parkash डॉक्टरी लाइन से पॉलिटिक्स की दुनिया में कैसे आई और कहां से ये बिलोंग करती हैं, क्यों इन्होंने पॉलिटिक्स में अपने कदम आगे बढ़ाए? इसके बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। डॉक्टर saveera parkash बिलावल खैबर पख्तूनख्वा की रहने वाली हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि saveera parkash पाकिस्तान के जिस जिले यानी कि एबटाबाद से ताल्लुक रखती हैं, वो कुछ समय पहले दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकवादियों का ठिकाना हुआ करता था। जी हां, सही समझे, ओसामा बिन लादेन ने पुलिस की नजरों से बचकर यहीं पर कुछ समय पनाह ली थी, लेकिन ज्यादा समय तक वो खुद को ना बचा सका और जल्द ही यूएस फोर्स ने ओसामा बिन लादेन को ढूंढ लिया और यहीं मौजूद एक घर में गोलियों से छलनी छलनी कर उसे मार दिया गया।
आज इसी जिले का नाम रोशन कर रही एक हिंदू महिला saveera parkash, जो कि मेडिकल से एक्स ग्रेजुएट हैं। इन्होंने साल 2022 में खैबर पख्तूनख्वा के एबटाबाद जिले के एबटाबाद इंटरनेशनल कॉलेज से एमबीबीएस की डिग्री हासिल की थी। इनके पिता ओम प्रकाश तीन दशकों से PPP के सदस्य रहे हैं और अपने पिता को देखते हुए ही saveera parkash भी अब इस पार्टी के उम्मीदवार चुनी गई हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि saveera parkash PPP की महिला विंग की महासचिव का भी पद अपने नाम कर चुके हैं। सवीरा से जब पूछा गया कि वो पॉलिटिक्स में क्यों आई तो उन्होंने बड़े ही गर्व से जवाब दिया कि एमबीबीएस डॉक्टर होना इस बात का सबूत है कि मानवता और इंसानों की सेवा करना उनके खून में है और अगर वो ये चुनाव जीत जाती हैं तो ये उनकी नहीं बल्कि महिलाओं की जीत होगी। इनके चुनाव में एंट्री करने के बाद एक और रीजन ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के हालात से तो हर कोई वाकिफ है, ऐसे में सरकारी अस्पतालों की तो नैया ही डूब चुकी है। जब saveera parkash ने सरकारी अस्पतालों में पड़े मरीजों की हालत, दवाइयां ना मिलना, अच्छी फैसिलिटी ना होना देखा तो उनके अंदर इन्हीं सब हालातों को देखकर चुनाव लड़ने का जज्बा और जोश पैदा हो गया। इसी के चलते यह नेशनल असेंबली इलेक्शन के लिए खड़ी हो गई, जिसके दौरान उम्मीदवार नेशनल असेंबली की दो सौ छियासठ सामान्य सीटों के लिए इलेक्शन लड़ेंगे। सोमवार तक कम से कम 28,626 उम्मीदवारों ने चुनाव के लिए अपना आवेदन दाखिल किया है। 28,626 उम्मीदवारों में इकतीस सौ उनतालीस महिलाओं यानी कि 11% से ज्यादा ने इस बार आम चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल कर दिया। वहीं साल 2013 और 2018 में आंकड़ों पर नजर घुमाएं तो इस बार सबसे ज्यादा महिलाओं ने अपना चुनाव में नाम दर्ज कराया है। पाकिस्तान में महिलाओं के लिए 60 सीटें आरक्षित की गई हैं। वहीं मुस्लिमों की बात करें तो मुस्लिमों के लिए 10 सीट रखी गई है। इसके अलावा ये सभी दो सौ छियासठ सीटों पर चुनाव भी लड़ सकते हैं। डॉक्टर सवीरा के एक कदम एक सोच से पूरे पाकिस्तान का माहौल बदल गया है। जहां लोग हिंदू महिलाओं के इलेक्शन में खड़े होने को आपत्तिजनक मानते थे, अब उन्हीं के घर की महिलाएं आवाज उठाती हुई नजर आ रही हैं। यह सब मुमकिन हो पाया है डॉक्टर सवीरा की वजह से। ऐसे ही जब saveera parkash से पूछा गया कि छिहत्तर साल लंबे समय में एक हिंदू महिला को नेशनल असेंबली का टिकट देने में पाकिस्तान ने इतनी देर क्यों लगाई, आखिर इसकी वजह क्या थी, तो इस पर saveera parkash ने कहा कि ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में महिलाओं को चुनाव लड़ने का हक नहीं है, बस आवाज उठाने और अपना हक मानने में लोग हिचकिचाते हैं और वही आवाज और पहल मैंने की है। ऐसे में जब सवीरा से भारत के बारे में बात की गई तो बताया गया कि भारत में राम मंदिर का इनॉग्रेशन होने वाला है, तो ये आपके लिए कितने गर्व की बात है, क्या आप भी कभी इस मंदिर में आकर भगवान के दर्शन करना चाहेंगे? तो उनका कहना था कि मैंने कभी भारत आने के मंदिर को एक्सप्लोर करने के बारे में नहीं सोचा, लेकिन हाँ, मंदिर बनने से मुझे बहुत खुशी है। साथ ही उन्होंने पाकिस्तान के झंडे में सफेद रंग को लेकर बात की और बताया कि ये माइनॉरिटी का प्रतीक है, या हिंदू या मुस्लिम के लिए कोई अलग-अलग कानून नहीं बनाए गए हैं। जैसे यहाँ मुस्लिम के लिए कानून ठीक है, उसी तरह से हिंदू के लिए भी उनके हक दिए गए हैं। बस सिर्फ अब फ्रेम वर्क बनाने की जरूरत है कि जो मैं करके दिखाऊंगी। डॉक्टर सवीरा की बातों से यह जाहिर होता है कि यह पाकिस्तान में हिंदुओं की परचम लहराने वाली है और पाकिस्तान में जहां मुस्लिम का दबदबा है, उनका देश, उनके रीति रिवाज अब डॉक्टर सवीरा के खड़े होने से हिंदुओं की ताकत बढ़ेगी। भले ही डॉक्टर सवीरा पाकिस्तान में पली बड़ी हों, लेकिन उनका दिल आज भी ये हिंदू धर्म के लिए है।
भारत का नाम रोशन करने वाले, भारत को ऊंचाइयों तक पहुंचाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जिक्र हिंदुस्तान में तो जोरों शोरों से होता ही है, साथ ही साथ दूसरे देशों सहित पाकिस्तान की गलियों में भी मोदी जी का खूब जिक्र किया जाता है और पाकिस्तान की राजनीति यहाँ के भाषणों में भी मोदी जी की बात होती है। ऐसे में एक स्पीच के दौरान Nawaz Sharif ने जब भारत की खुलकर तारीफ की थी और कहा था कि हमारा पड़ोसी देश अब चांद पर पहुंच गया है और हम अभी भी जमीन पर हैं। कुल मिलाकर जब सवीरा से पूछा गया कि पाकिस्तान की आवाम को भी मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री की जरूरत है, तो इस पर उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि हाँ, बल्कि सवीरा ने तो ये तक कहा कि भारत में स्टेबिलिटी इसलिए है क्योंकि मोदी जी इतने समय से प्रधानमंत्री की पोस्ट संभाले हुए हैं। इसी तरह हमारे देश में भी स्टेबल रखने के लिए मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री की जरूरत है और ऐसा होना ही चाहिए। कहीं ना कहीं डॉक्टर सवीरा इलेक्शन के बाद देखा जाए तो धर्म की वजह से भी ज्यादा फेमस हो रही हैं, क्योंकि मुस्लिम देश पाकिस्तान में कोई हिंदू लड़की नेशनल असेंबली इलेक्शन में खड़ी हुई है। लेकिन ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या पाकिस्तान में मुस्लिम भाई बहन हिंदू डॉक्टर सवीरा के साथ रह पाएंगे? क्या वो भी चाहते हैं कि सवीरा ये इलेक्शन जीते? तो इसका जवाब खुद सवीरा ने देते हुए कहा कि मैंने तो सोचा भी नहीं था कि मुझे इतनी पॉपुलैरिटी मिलेगी, मुझे लोगों से इतना प्यार और इतना सपोर्ट मिलेगा, बल्कि यहाँ तो सभी लोगों ने एक यूनिट ही बना ली है और इसका सबका क्रेडिट हिंदू लोगों के साथ मुस्लिम लोगों को भी जाता है। एक इंटरव्यू में एक आर्टिकल से आज लोगों ने इन्हें इतना सपोर्ट किया है कि आज ये देश विदेश में जाना पाना नाम बन गई है। डॉक्टर सवीरा ने कहा कि अगर ये मैं चुनाव जीत जाती हूं तो मेरे लिए यहां तक आना ही बहुत बड़ी बात है और मैं इससे भी खुश हूं। पाकिस्तान के लोगों ने धर्म जाति का भेद न करके डॉक्टर सवीरा को इस मुकाम तक पहुंचाया है जो काबिल तारीफ है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या सवीरा इस इलेक्शन को जीत पाएंगी या नहीं? कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।